दोस्तों, आप सभी का Only Top Study में स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं जीके नाइट क्विज में साइंस के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखेगा और इन 35 क्वेश्चन में से आप लोग कितने क्वेश्चन के आंसर सही कर पाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं रात के 9 बजे डेली जीके नाइट क्विज लगाना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा उसको प्रेस कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। जितनी वीडियो अभी तक अपलोड हो चुकी हैं उन सभी के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाके आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। दोस्तों, करंट अफेयर की वीडियो और जीके, अ, मैथ Reasoning की वीडियो भी आप लोग चैनल पर ही देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना और अपने दोस्तों को ग्रुप में तो शेयर जरूर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन है, प्रोटीन का संश्लेषण होता है। आपको अगर आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में, यानी कि right answer is option C. दूसरा क्वेश्चन है, माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध है, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध श्वसन से है, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। ठीक है, दूसरे का आपका सी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण किसके द्वारा होता है? दोस्तों कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया के, अ, द्वारा, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर है, पादप कोशिका में डीएनए होता है। तो पादप कोशिका में दोस्तों डीएनए होता है, बिल्कुल सही आंसर है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सभी में, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। पांचवा क्वेश्चन है, मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दीर्घास्थित, यानी कि राइट आंसर is B, ये आपको याद रखना है। छठा क्वेश्चन है, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा स्लाइडेन और स्वान ने, यानी कि right answer is option C. तो सिक्स क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, अर्धसूत्री, अ, विभाजन पाया जाता है।
तरुण पुष्प कलिकाओं में, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सातवें का डी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, एटीपी का निर्माण होता है। आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा एटीपी का निर्माण होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, किस दूध में लैक्टोज शक्कर का प्रतिशत अधिक होता है? नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन का राइट आंसर ये सभी रहेगा, यानी कि D is the right answer. दसवां क्वेश्चन है, हाइड्रोफोबिया रोग होता है। हाइड्रोफोबिया रोग दोस्तों होता है विषाणु द्वारा, यानी कि सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा दिन एक, सॉरी दिन तक जीवित रहने वाला पक्षी है। सबसे ज्यादा दिन तक जीवित रहने वाला पक्षी कौन सा है? दोस्तों राइट आंसर ओस्ट्रिच हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर is सी। बारहवां क्वेश्चन है, चमगादड़ किस वर्ग का प्राणी है? तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल मैमेलिया का, यानी कि राइट आंसर दोस्तों आपका ए हो जाएगा। तेरहवां क्वेश्चन है, एथलीट फुट बीमारी होती है। तो एथलीट फुट बीमारी होती है फफूंद से, यानी कि राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, लीची में खाया जाने वाला भाग कौन सा होता है? तो फोर्टीन का राइट आंसर दोस्तों एरिल हो जाएगा, यानी कि right answer is B. Langerhans की द्वीपिका पाए जाते हैं। फिफ्टी सॉरी फिफ्टीन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, पेनक्रियाज में, यानी कि right answer is B. Question number sixteen है, रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज करने वाले प्रथम वैज्ञानिक हैं। तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विलियम हार्वे, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, विषाणु की खोज की थी।
तो सेवनटीन का राइट आंसर हो जाएगा इवानोवास्की, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। दोस्तों अट्ठारहवां क्वेश्चन है, कुत्ते के काटने पर वायरस के द्वारा जो रोग उत्पन्न होता है वह कहलाता है। तो अट्ठारहवें का राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोफोबिया, यानी कि बी राइट आंसर होगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम की थी। तो राइट आंसर हो जाएगा ल्यूवेनहॉक ने, यानी कि राइट आंसर is D. बीसवां क्वेश्चन है, शकरकंद में भोजन संग्रहित होता है। बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा स्तंभ में, यानी कि राइट आंसर is a. इक्कीसवां क्वेश्चन है, हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? इक्कीसवें का राइट आंसर हो जाएगा परकनंद, यानी कि राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। लिम्फोसाइट्स रक्षा करती है, बाईसवां क्वेश्चन। तो बाईसवें का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? रोगाणुओं से, यानी कि राइट आंसर आपका बी रहेगा। तेईसवां क्वेश्चन है, आपातकालीन ग्रंथि है। तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका एड्रेनल, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, पेलेग्रा रोग किस पोषक पदार्थ की लगातार कमी से होता है? चौबीसवें का राइट आंसर हो जाएगा नियासिन, यानी कि राइट आंसर ए रहेगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि कहलाती है। पिट्यूटरी, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। रक्त कब्र कब्रगाह किसे कहा जाता है? रक्त कब्रगाह किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर पलिहा को कहा जाता है दोस्तों, राइट आंसर ए हो जाएगा। कौन सा खनिज लवण शरीर में बहुतायत मात्रा में पाया जाता है? सत्ताईसवां।
दोस्तों कैल्शियम यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठाईसवां लड़का पैदा होता है इन किस कंडीशन में दोस्तों लड़का पैदा होता है? तो अट्ठाईसवें का राइट आंसर यहाँ पर जब एक्स वाई गुणसूत्र हो, यानी कि सी राइट आंसर होगा। उनतीसवां क्वेश्चन है, स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जित पदार्थ होता है। तो उनतीसवें का राइट आंसर दोस्तों यूरिया हो जाएगा, यानी कि ए राइट आंसर। तीसवा क्वेश्चन है, श्वसन दर सबसे कम होती है। तो तीसवें का राइट आंसर आपका हो जाएगा निंद्रा में खराटे भरते समय, यानी कि राइट आंसर आपका बी रहेगा। इकतीसवां क्वेश्चन है, न्यूक्लियस की खोज की थी। इकतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका रॉबर्ट ब्राउन ने, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। बत्तीसवां क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि फार्म संस्थान कहाँ स्थित है? तो बत्तीसवें का राइट आंसर आपका हो जाएगा लंदन में, यानी कि B is the right answer. तैंतीसवां क्वेश्चन है, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ में, यानी कि A is the right answer. चौंतीसवां क्वेश्चन है, फेफड़ों में रक्त पहुंचाने वाला अंग है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दायां अलिंद, यानी कि राइट आंसर is B. पैंतीसवां क्वेश्चन है, रक्त का कौन सा कण जीवाणु से रक्षा करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा श्वेत रक्त कण, यानी कि B is the right answer. वायुमंडल में भारी गैस कौन है? तो छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. सैंतीसवां क्वेश्चन है, मानव सॉरी मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है। थर्टी सेवन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि, यानी कि B is the right answer. स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है?
तो 38 का राइट आंसर हो जाएगा 98.6 फ़ारेनहाइट, यानी कि right answer is option A. 39 है, मानव शरीर को कितने निकोटिनिक अम्ल की प्रतिदिन आवश्यकता होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 15 ग्राम की। ठीक है दोस्तों, ये तो थे आज की वीडियो के क्वेश्चन। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं जो कि कल की वीडियो से होगा, आप लोगों के कमेंट बॉक्स में आंसर आ जाना चाहिए। लेंस की एसआई यूनिट क्या है? लेंस की एसआई यूनिट आपको बतानी है, ठीक है, एसआई यूनिट। तो इसका आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और आज की वीडियो कैसी लगी, कितना आपका स्कोर रहा है, कमेंट बॉक्स में ये भी बताएंगे। और आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं ये भी आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, उसी के हिसाब से फिर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड की जाएगी। दोस्तों पैंतीस में से स्कोर ज़रूर बताया करें, चैनल को सब्सक्राइब खुद भी कर लीजिए, अपने दोस्तों को भी करा लीजिए और फिर बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करिए। बेल आइकन को ऑन रखिएगा, लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, सभी वीडियोस के टाइमिंग नोट कर लीजिए और जो वीडियो अभी तक अपलोड हो चुकी है उनको एक बार चेक कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye everyone.